Hello guys, welcome to Silicon Hertz और मैं हूँ एंडी और आज का वीडियो का टॉपिक है Burp proxy. So Burp proxy एक बर्प स्वीट का ही फंक्शनलिटी है जिसमें हम बर्प प्रॉक्सी को यूज़ करके हमारा जो रिक्वेस्ट है उसको चेंज करके सर्वर पे भेज सकते हैं। सो, उसका जो कोर कॉन्सेप्ट है हम यहाँ पर समझेंगे। सो, सोच लो कि जो यह है हमारा फेसबुक का एक सर्वर, हम एक एग्जांपल दे रहे हैं ऐसे। सो, यहाँ पर हमारा फेसबुक का सर्वर है और ये हमारा पीसी है, ठीक है, जो अटैकर पीसी। नाउ ये फायरवॉल का हम यहाँ पर इग्नोर कर सकते हैं। सो, एक जनरल सिनेरियो देख लेते हैं ताकि हम इसको समझ सके कि वेब सर्वर की और हमारे पीसी के अंदर चलती क्या है। सो नॉर्मली अगर सोच लो कि आप फेसबुक के एक डीपी अपलोड करना चाहते हो तो हमारी पीसी से एक रिक्वेस्ट फेसबुक के सर्वर पे जाएगा और ये ये प्रॉक्सी को आप अभी इग्नोर करो। सो ये नॉर्मल वैसे डायरेक्ट हमारी सर्वर पे जाएगा जो फेसबुक का है उसमें, और रिक्वेस्ट करेगा कि आ, हम एक डीपी अपलोड करना चाहते हैं तो उसकी पेज और जो कॉन्फ़िगरेशन है वो हमें भेज दो। तो ये रिक्वेस्ट बेसिकली हमारा जो ब्राउज़र है वही करता है, जो हमारी पीसी में के अंदर होती है वो ब्राउज़र ये रिक्वेस्ट करता है। अब सर्वर बोले कि अच्छा चलो ठीक है, मैं आपको हमारा जो अपलोड का पेज है उसको भेज दूंगा और उसके साथ एक कॉन्फ़िगरेशन भी भेज दूंगा। सो अब ये आंसर हमारे पास चला आया और हमारी ब्राउज़र पे आके यहाँ पर ब्राउज़र पे चला आया ये। सो ब्राउज़र अब क्या करेगा, सोच लो कि फेसबुक को डीपी जो चाहिए वो जेपी जेपीजी फॉर्मेट में ही चाहिए। सो अब हमारा ब्राउज़र अब बोले कि अच्छा चलो ठीक है, तुम्हें जेपीजी फॉर्मेट में ही इसको अपलोड करना है जो भी आपका पिक्चर है, ठीक है। तो आपने क्या किया, आप एक जेपीजी आपका जो डीपी है पिक्चर का उसको जेपीजी जो एक्सटेंशन है उसका उसको ले लेकर आप अपलोड कर दिया, अपलोड बटन पे क्लिक करके अपलोड कर दिया। सो एक हैकर बेसिकली क्या करेगा, जब भी ये कॉन्फ़िगरेशन उसके पास आएगा उसको एक फ़ाइल अपलोड का एक पेज मिल गया, ठीक है, जो यहाँ से जब इसका रिस्पॉन्स आया तब एक फ़ाइल अपलोड का पेज मिल गया, तो उसमें यह क्या क्या करेगा वो हैकर, वो, वो उसमें एक रिवर्स सेल का स्क्रिप्ट डाल देगा। सो स्क्रिप्ट वहाँ पर जो सर्वर पे जाके हैकर को एक रिवर्स सेल दे देगा और उसमें यह सर्वर पे ये एक्सेस मिल जाएगा हैकर। सो ये इसमें लगता है बहुत इजी है, पर इसमें एक दिक्कत की चीज़ है, वो है जो हमारा स्क्रिप्ट है वो जेपीजी में रन नहीं होगा, पर ये जो सर्वर है इसमें जेपीजी रन नहीं होगा, हमारा सेल नहीं मिलेगा, क्योंकि सर्वर पे जो लैंग्वेज सर्वर समझती है वो है पीएचपी, और पाइथन ऐसे ही समझती है जो लैंग्वेजेस है। तो हमें जो रिवर्सल डालना है वो इस लैंग्वेज पे ही डालना है। सो, इस लैंग्वेज पे अगर हमें रिवर्सल देना है तो हमारा एक्सटेंशन डॉट जे नहीं रहेगा, ठीक है, वो चेंज हो जाएगा। सो, यहाँ पर अगर हम उस फाइल को अपलोड करने जाए तो ब्राउज़र में बोले कि हमें तो जे पी जी चाहिए, तो ऐसे हम कैसे उसको अपलोड करें, ठीक है। सो, ये हम डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाएंगे, पर इस वीडियो में हम सिर्फ कोर कॉन्सेप्ट ही समझेंगे। सो, अब हमें क्या करना है, ये जो सर्वर का जो लैंग्वेजेस है वो मैं और जो वर्किंग प्रोसेस जो वर्किंग प्रोसेस जो है वो मैं पहले बता चुका हूँ वीडियो में, वेबसाइट बेसिक्स में, वो आप देख लेना, आई बटन पे क्लिक करके भी आप देख सकते हो। सो, अब क्या करेगा हैकर, जो सेल उस उसने लिखा उसका अगर सोच लो कि इस सर्वर डॉट पी एच पी समझता है, ठीक है, किसी किसी सर्वर डॉट पी एच पी, किसी किसी सर्वर डॉट पाइथन का स्क्रिप्ट समझता है, किसी किसी और भी लैंग्वेज है उसको समझता है। तो सोच लो ये फेसबुक का सर्वर डॉट पी एच पी समझता है। तो अब हमारा हैकर क्या करेगा, उस जो अपलोड बटन है उसमें जाकर डॉट पी एच पी एच पी एक एक्सटेंशन होगा उस रिवर्सल की स्क्रिप्ट को, तो इसको तो ये अपलोड नहीं कर पाएंगे ना, तो उसको ये चेंज करके डॉट जे पी जी कर देगा, ठीक है, उसको चेंज करके डॉट जे पी जी कर देगा। सो डॉट जे पी जी अगर हो गया तो ब्राउज़र अपलोड कर लेगा उसको और उसको यहाँ पर सर्वर पे भेज दिया। पर सर्वर पे अगर ये डॉट जे पी जी चला गया तो वो तो रन नहीं होगा ना, सर्वर उसको एग्जीक्यूट नहीं करेगा, क्योंकि उसको ये समझ नहीं आएगा कि ये डॉट जे पी जी क्या चीज़ है। अगर वो पिक्चर हो तो ये, आपको तो ये लगा देगा, पर वो आपका एक बेसिकली सेल और स्क्रिप्ट है, तो उसको सर्वर को एग्जीक्यूट करना पड़ेगा, पर वो तो नहीं कर पाएगा। का एक्सटेंशन जे पी जी में हो गया और उसमें सेल है, तो सर्वर को बेसिकली समझ नहीं आएगा और उसको ऐसे ही पड़े रहेंगे उसमें। सो अब हमें क्या करना है, हम हमारी जो सर्वर और आपका जो अटैकर पीसी उसके अंदर हमें एक प्रॉक्सी सेटअप करनी है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, डॉट जे पी जी का जो सेल होगा वो हमारी पीसी से जब भी निकालेगा ये बर्प प्रॉक्सी उसको कैच कर लेगा, ठीक है, वो पैकेट को कैच कर लेगा जो हमारा पैकेट सर्वर के पास जा रही है, उसको जब भी हमारा पीसी छोड़ देगा ये बर्प प्रॉक्सी कैच कर लेगा। उसमें हम उस पैकेट को एडिट करके इस एक्सटेंशन को चेंज कर देंगे डॉट पी एच पी में, ताकि ये सर्वर पे एग्जीक्यूट हो, ठीक है। सो अगर हम उसको अब चेंज कर दिया और फिर उसको सर्वर पे भेज दिया, तो इसको मैं एक बार क्लियर कर लेता हूँ। तो अब जो नया पाथ होगा वो है यहाँ से जो हमारा डॉट जेपीजी जो फॉर्मेट में जो स्क्रिप्ट है वो निकालेगा और प्रॉक्सी में जाएगा, बर्प प्रॉक्सी में जाएगा। उसमें हम उसके एडिट करके डॉट पी एच पी में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। तो उसमें पी एच पी में कन्वर्ट होने के बाद अगर ये सर्वर में गया, फेसबुक का सर्वर में, तो ये पी एच पी वहाँ पर एग्जीक्यूट हो जाएगा और हमें एक रिवर्सल मिल जाएगा डायरेक्ट, ठीक है। तो ऐसे हम उसको एडिट करके एक रिवर्सल पा सकते हैं। सो इस वीडियो में हम इतनी दूरी सीखेंगे और इसके लाइव डेमोन्स्ट्रेशन भी हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो तब तक के लिए bye, see you later in next video.